Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं मैटरनल इफ़ेक्ट के बारे में। हमने लास्ट टाइम मैटरनल इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ा था। मैटरनल इनहेरिटेंस और मैटरनल इफ़ेक्ट दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। मैटरनल इफ़ेक्ट क्या होता है? जब मदर का जो न्यूक्लियर वाला पोर्शन है, मतलब जो जेनेटिक मेकअप है, वो कंट्रीब्यूट कर रहा है to the phenotype of the offspring. समझ आई ये वाली बात? तो मैटरनल इफेक्ट में मदर की जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन प्रोजेनी के फिनोटाइप को डिटरमाइन करती है। मैटरनल इनहेरिटेंस में अलग होता है। मैटरनल इनहेरिटेंस में क्या था? साइटोप्लाज्म है मदर का जो अफेक्ट कर रहा है प्रोजेनी के फिनोटाइप को, ठीक है। वहाँ साइटोप्लाज्म था, साइटोप्लाज्मिक कंटेंट यानी क्लोरोप्लास्ट या फिर माइटोकॉन्ड्रिया कंट्रीब्यूट कर रहा था। यहाँ पे न्यूक्लियस वाला जीनोम, मेन जीनोम जो एक मदर का है, वो कंट्रीब्यूट कर रहा है मैटरनल इफेक्ट के लिए। तो यहाँ आपको ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, याद रखनी है कि न्यूक्लियर जीनोटाइप, न्यूक्लियर जीनोटाइप किसका? मदर का, nuclear genotype of the mother. और ये किस लिए कंट्रीब्यूट कर रहा है? ये कर रहा है to the phenotype of the progeny, phenotype of the progeny. Next चीज आपको क्या याद रखनी है, क्योंकि मैंने बोला मदर का जो न्यूक्लियर जीनोटाइप है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, यानी यहाँ मैटरनल इफेक्ट हो रहा है। मदर जो है मैटरनली, मैटरनल किसके लिए टर्म यूज करते हैं हम? मदर के लिए। तो मदर का जो न्यूक्लियर का जीनोटाइप है या न्यूक्लियर का जो कंटेंट है वो रिस्पॉन्सिबल है प्रोजेनी के फिनोटाइप के लिए। नेक्स्ट पॉइंट आपको ये याद रखना है कि it is unaltered by the paternal genetic influence, यानी पेटर्नल जेनेटिक इन्फ्लुएंस बिल्कुल भी नहीं होता यहाँ। फादर का क्या जीनोटाइप है वो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो पेटर्नल जेनेटिक इन्फ्लुएंस बिल्कुल भी नहीं होता है यहाँ। क्लियर ये वाली चीज? नेक्स्ट आपको याद रखना है इसका एक मेन एग्जाम्पल जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जाता है, तो मैं उसके बारे में यहाँ लिख रही हूँ। तो वो एग्जाम्पल क्या है, उसे बोलते हैं शेल कॉइलिंग। सुना होगा ये बहुत बार, शेल कॉइलिंग किसके अंदर? इन स्नेल। अब स्नेल की भी कौन सी वाली स्पीशीज के अंदर ये वाली चीज हो रही है, तो उस स्नेल का नाम है लिम्निया, एल वाई लिम्निया पेरेग्रा, ठीक है, ये स्नेल का नाम है जिसके अंदर इसकी पूरी मैटरनल इफेक्ट की साइंटिफिक स्टडी की गई थी। कौन से वाले कैरेक्टर पे? शेल कॉइलिंग पे। शेल जो होता है, क्योंकि ये एक स्नेल है, स्नेल के पास शेल होता है, तो वो जो शेल है वो किस टाइप की कॉइलिंग शो कर रहा है। तो अगर शेल कॉइलिंग आप देखोगे तो दो टाइप की कॉइलिंग होती है, एक होती है लेफ्ट हैंडेड और दूसरी होती है जिसे बोलते हैं राइट हैंडेड। ये मेनली ये चीज होती है कि जो शेल है उसकी ओपनिंग किस साइड है। तो अगर एक ही डायरेक्शन से आप दोनों शेल्स को देखोगे, एक की ओपनिंग राइट साइड पे होगी, एक की लेफ्ट साइड पे होगी, तो शेल जो है वो किस टाइप की कॉइलिंग शो कर रहा है उसी के अकॉर्डिंग ओपनिंग प्रेजेंट होती है। अब जो लेफ्ट हैंडेड वाले होते हैं इसका एक और नाम होता है जिसे बोलते हैं सिनिस्ट्रल। तो सिनिस्ट्रल शेल कॉइलिंग जो है वो लेफ्ट हैंडेड वाली होती है और राइट हैंडेड वाले को क्या बोलते हैं, डेक्स्ट्रल बोलते हैं, डेक्स्ट्रल। तो आगे हम जो टर्म्स यूज करने वाले हैं ना वो लेफ्ट, लेफ्ट या राइट वाली नहीं होगी, हम सिर्फ सिनिस्ट्रल या डेक्स्ट्रल कॉइलिंग की बात करेंगे। तो यहाँ आपको याद रखना है जो मैंने अभी पीछे चीज बताई क्या, कि ये जो भी शेल कॉइलिंग वाला कैरेक्टर है ये कौन कंट्रीब्यूट कर रहा है, जीनोटाइप ऑफ द मदर। तो जीनोटाइप ऑफ द मदर जो है वो कंट्रीब्यूट कर रही है shell coiling in the progeny. तो इसके लिए, अ, क्या किया गया, कुछ रेसिप्रोकल क्रॉसेस कंडक्ट कराई गई। अब हुआ क्या था कि मेंडेलियन एक्सपेरिमेंट में आपको पता है कि जो रेसिप्रोकल क्रॉसेस थी वो सेम टाइप का रिजल्ट प्रोड्यूस कर रही थी क्योंकि वहाँ डोमिनेंस था, ठीक है। तो चाहे मदर डोमिनेंट है या फादर डोमिनेंट है, कैरेक्टर जो भी फर्स्ट जनरेशन में आएगा वो हमेशा डोमिनेंट ही आएगा। यानी रेसिप्रोकल क्रॉसेस जो भी हो रही थी ना वो सेम रिजल्ट प्रोड्यूस कर रही थी। बट इधर क्या है, maternal effect does not produce same result in the reciprocal crosses, तो सेम रिजल्ट नहीं आता है। सिमिलरली एक और चीज, अगर एक और पॉइंट आप नोट करोगे वो क्या है कि, अ, जो मेंडेलियन वाला क्रॉस होता है उसके अंदर हमें पता है कि three is to one ratio आती है, किसके अंदर आती है, एफ टू जनरेशन में, अगर हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस की बात कर रहे हैं। बट यहाँ क्या होता है, मैटरनल इफेक्ट में जो three is to one ratio है वो आती है एफ थ्री जनरेशन में जाके, एफ टू में नहीं आती है, एफ थ्री में आपको दिखेगी। तो यहाँ पे जो भी एक्सपेरिमेंट्स किए गए वो सब एफ थ्री जनरेशन तक किए गए, ठीक है। तो यहाँ आपको एक पॉइंट याद रखना है कि जो भी आउटकम्स देखे गए वो सारे आउटकम्स एफ थ्री जनरेशन तक देखे गए। एफ थ्री जनरेशन में three is to one ratio आई, जो मेंडेलियन मोनोहाइब्रिड क्रॉस में नॉर्मली आती है, not in the F two generation, F three में आई थी, ठीक है। ये चीज याद रखोगे। और ये वाली चीज भी याद रखोगे कि यहाँ रेसिप्रोकल क्रॉसेस के डिफरेंट रिजल्ट्स आए थे। मेंडेलियन क्रॉस में सेम थे, यहाँ पे रेसिप्रोकल क्रॉसेस जो भी की गई, रेसिप्रोकल क्रॉसेस उनके जो रिजल्ट्स थे वो डिफरेंट थे, तो they showed different results. Clear ये वाली चीज। अब दो क्रॉसेस हम बना लेते हैं, एक जो होगी उसकी पिछली वाली की रेसिप्रोकल होगी जो शेल coiling के अकॉर्डिंग किया गया था। तो मैं यहाँ आपको दो क्रॉसेस बना के दिखा रही हूँ, एक इधर बनाएँगे एक इधर बनाएँगे, ठीक है। यहाँ हम पेरेंट्स लिख लेते हैं। तो पेरेंटल जनरेशन कौन सी थी, पेरेंटल के बाद एफ वन आएगी, एफ टू आएगी, एफ थ्री आएगी, वो साथ साथ में हम लिखते जाएँगे। तो पेरेंटल जनरेशन फर्स्ट क्रॉस में, ये क्रॉस का है, फर्स्ट कर देती हूँ मैं इसे, फर्स्ट क्रॉस है, ये सेकंड क्रॉस है। क्लियर है अब वाली चीज। इसे आप रेसिप्रोकल बोल सकते हो क्योंकि ये पिछले वाले का उल्टा होगा, रेसिप्रोकल सी ए एल, ठीक। तो फर्स्ट क्रॉस में क्या किया गया, एक होंगी फीमेल, हमें पता है एक फीमेल पेरेंट होता है और एक मेल पेरेंट होता है। दोनों के केस में यही वाली चीज है, एक फीमेल पेरेंट एंड एक मेल पेरेंट, इतना तो सबको पता है। नेक्स्ट चीज, जो फीमेल पेरेंट होगा फर्स्ट क्रॉस में वो क्या था, वो डेक्स्ट्रल लिया गया, डेक्स्ट्रल लिया गया यानी डीडी। कुछ स्टडीज से ये चीज एज्यूम कर ली गई कि डेक्स्ट्रल जो है, यानी राइट हैंडेड वाली जो coiling है वो डोमिनेंट है एज कंपेयर टू सिनिस्ट्रल वाली, लेफ्ट हैंडेड वाली। इसीलिए यहाँ जो जीनोटाइप लिया गया है वो कैपिटल डी कैपिटल डी लिया गया है। और क्योंकि ये ट्रू ब्रीडिंग वाली लाइंस थी, प्योर लाइंस जिन्हें बोलते हैं, तो इसीलिए ये होमोजाइगस डोमिनेंट कंडीशन शो कर रहा है। और जो मेल था इस केस में जिसके साथ इसकी क्रॉस कराई गई वो थी सिनिस्ट्रल, सिनिस्ट्रल मेल, ठीक है। तो यहाँ क्या जीनोटाइप होगा, स्मॉल डी स्मॉल डी। अब इधर क्या हुआ, रेसिप्रोकल क्रॉस में क्या होता है, उल्टा हो जाता है, यानी यहाँ जो मेल था वो यहाँ फीमेल लिया जाएगा, यानी सिनिस्ट्रल फीमेल यहाँ ली गई, स्मॉल डी स्मॉल डी वाली, और मेल जो लिया गया वो कौन सा, डेक्स्ट्रल वाला, जो पिछली वाली क्रॉस में फीमेल थी वो वाला। क्लियर रेसिप्रोकल क्रॉस कैसे करते हैं, ठीक है। अब इन दोनों का क्रॉस करवाया गया, क्रॉस करवा के क्या हुआ, क्रॉस करवा के एफ वन जनरेशन आएगी, तो एफ वन जनरेशन बना लेते हैं। अब एफ वन जनरेशन जो इस केस में थी फर्स्ट क्रॉस में, वो आएगी heterozygous capital D small D, और हमने क्या बोला, कैपिटल डी इज डोमिनेंट, तो यहाँ क्या कैरेक्टर आएगा, डेक्स्ट्रल आएगा।
क्लियर है? बट क्या हुआ रेसिप्रोकल क्रॉस में, मैंने बताया था ना कि यहाँ जो है रेसिप्रोकल क्रॉस सेम रिजल्ट नहीं देती है even if the genotype is same. तो यहाँ genotype is same of the progeny, F one progeny, that is capital D small D heterozygous dominant, but यहाँ जो, अ, फिनोटाइप देखने को मिला वो था सिनिस्ट्रल। ठीक है, तो अब समझ आ रही है ये वाली चीज जो मैंने बताई। अ, दूसरा कलर ले लेते हैं। तो जो मैंने चीज बताई कि जो फीमेल का जो भी जीनोटाइप है वही जो प्रोजेनी है उसके फिनोटाइप के लिए रिस्पॉन्सिबल है, डेक्स्ट्रल डेक्स्ट्रल। यहाँ आप देख रहे हो सिनिस्ट्रल सिनिस्ट्रल। क्लियर ये वाली चीज, यानी जो फीमेल का जीनोटाइप होगा वही कंट्रीब्यूट करेगा प्रोजेनी का क्या फिनोटाइप होना चाहिए। जब इनकी सेल्फिंग कराई गई, सेल्फ फर्टिलाइजेशन जिसे बोलते हैं, वो करवाई गई, तो क्या देखा गया, यानी एफ टू जनरेशन में जब इसे लेके गए एफ टू, तो एफ टू में क्या हुआ, यहाँ थे सारे डेक्स्ट्रल, ऑल डेक्स्ट्रल। ठीक है, whether they have the genotype of homozygous dominant या फिर हेटेरोजाइगस डोमिनेंट या फिर small D small D. Similarly यहाँ एफ टू जनरेशन जो आई, यहाँ भी सेम चीज देखी गई कि ऑल डेक्स्ट्रल थे, ऑल डेक्स्ट्रल, चाहे वो कैपिटल डी कैपिटल डी हो, कैपिटल डी स्मॉल डी हो या स्मॉल डी स्मॉल डी हो। क्लियर इतना? अब मैंने बताया था एफ थ्री जनरेशन तक किया था यहाँ क्रॉस, तो एफ थ्री भी लिख लेते हैं, एफ टू तक तो हो गया। इसके बाद जो क्रॉस को आगे प्रोसीड कराया गया एफ थ्री में, तो क्या देखा गया, दोनों केसेस में three is to one ratio आ रही थी। डेक्स्ट्रल जो थे वो थ्री शो कर रहे थे, थ्री थे out of four, and sinistral जो था वो वन था आउट ऑफ फोर। तो क्या आई ratio, three is to one ratio I. Similarly यहाँ भी सेम रिजल्ट था, डेक्स्ट्रल थ्री एंड सिनिस्ट्रल वन। तो क्या चीज अलग है दोनों क्रॉसेस में, सिर्फ जो चीज अलग है वो सिर्फ इतना है, ये वाली चीज। यहाँ एफ वन जनरेशन सिनिस्ट्रल थी क्योंकि फीमेल सिनिस्ट्रल थी, यहाँ एफ वन जनरेशन डेक्स्ट्रल थी क्योंकि फीमेल डेक्स्ट्रल थी। क्लियर हुई ये वाली चीज? सारी चीज सेम है, सारी क्रॉस नॉर्मल है जैसे हुई, बस डिफरेंस यही आता है। इसी डिफरेंस की वजह से हमने बोला था कि reciprocal crosses different result show करती है मैटरनल इफेक्ट के केस में। तो इसको पूरे को एक शॉर्ट पॉइंट में हम क्या करते हैं, दो पॉइंट्स में इसे कंक्लूड कर लेते हैं कि क्या हुआ था यहाँ। ठीक है, तो कंक्लूजन बता रही हूँ इसका।
जो मैटरनल इफेक्ट है इसका क्या कंक्लूजन निकला। तो फर्स्ट तो यही निकला जो हमने पहले पढ़ा था। क्या पढ़ा था कि फिनोटाइप जो भी होगा ऑफ एफ वन, यहाँ हम थोड़ा स्पेसिफिक टर्मिनोलॉजी में बात कर रहे हैं, वहाँ जनरल सेंस में बताया था क्योंकि अभी हमने पढ़ा नहीं था, अब यहाँ पढ़ लिया है तो थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं कि phenotype of the F one generation is always determined by the female parent. Female parent से ही डिटरमाइन होता है कि एफ वन जनरेशन में फिनोटाइप क्या आएगा प्रोजेनी का। नेक्स्ट जो कंक्लूजन है वो क्या है, वो ये कि जो मदर है वो ऐसा क्या चीज कर रही है कि बेबी जो भी प्रोड्यूस होगा उसके अंदर मदर जैसे कैरेक्टर्स आ रहे हैं। तो इसके लिए आपको एक स्टेटमेंट याद करनी है। वो स्टेटमेंट है क्या, इसे समझ लेना, याद करने की ऐसा जरूरत नहीं है, कि the genotype of the mother, mother का जो जीनोटाइप है वो कर क्या रहा है, इट डिटरमाइंस, क्या करता है, डिटरमाइन करता है दी ओरिएंटेशन, दी ओरिएंटेशन, किस चीज की ओरिएंटेशन को डिटरमाइन करता है, of the mitotic spindle. Mitosis में जो स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं, I am sorry battery low है, कोई बात नहीं, तो माइटोटिक स्पिंडल की जो ओरिएंटेशन है, ठीक है, माइटोटिक स्पिंडल की जो ओरिएंटेशन है उसे डिटरमाइन करता है during the second mitotic division या सेकेंड माइटोसिस आप लिख सकते हो, जो किसके अंदर होगी, इन दी जाइगोट। ठीक है, तो ये चीज बोली गई कि मदर का जो जीनोटाइप है वो डिटरमाइन करता है कि माइटोटिक स्पिंडल की कैसी ओरिएंटेशन होगी सेकेंड माइटोसिस के दौरान, और इसी से डिटरमाइन होता है कि किस टाइप की शेल कॉइलिंग शो होगी। ठीक है, whether there would be sinistral shell coiling या फिर डेक्स्ट्रल होगी, ये सब डिटरमाइन करता है मदर का जीनोटाइप। क्लियर है? मैटरनल इफेक्ट इतना सा ही था, तो आज हमने डिस्कस कर लिया कि मैटरनल इफेक्ट होता क्या है, सारी चीजें इससे रिलेटेड डिस्कस कर ही ली हैं। मेजर यही था एक एग्जाम्पल जो आपको याद रखना था, सिनिस्ट्रल और डेक्स्ट्रल वाला, और तो एज सच कुछ नहीं है। तो इतना ही था आज की वीडियो।